Shoaib Shoaib jamai जवाब देंगे।
Shoaib आपका बेटी आपका बहन दस साल बारह साल आप रेडी हो अपनी बहन और बेटी को एक सिक्सटी सेवेंटी इयर्स जो गंदा आ रहा है गन के साथ आप रेडी हो अपने है बहन और बेटी को उनको देने के लिए निकाह के लिए आप रेडी हो?
मैं कहूंगा इनको भारत का संविधान नहीं शरिया पसंद है तो चले जाओ अफगानिस्तान, चले जाओ अफगानिस्तान। अगर चाहिए तो पहिए पर लटक के जाओ या भेजेंगे ससम्मान।
दोस्तों, हिंदुस्तान में ऐसे बहुत से जीव जंतु बसते हैं जिनके दिलों में तालिबान बसता है और वो अपने देश को छोड़कर तालिबान की तारीफ में कसीदे पढ़ते हैं और अपनी जुबान से तालिबान नाम लेने पर गर्व महसूस करते हैं। और इसी सूची में शामिल है Shoaib jamai. दोस्तों, इंडिया टीवी के आर पार प्रोग्राम में जब Shoaib jamai से जब भारतीय पत्रकार ने सवाल पूछे तो Shoaib jamai का तालिबान के प्रति प्यार उमड़ आया और इसी प्यार को शांत करने के लिए वहां पर बैठी Afghani महिलाओं और पत्रकारों ने Shoaib jamai की तरफ से तालिबान की तारीफ करने पर Shoaib jamai को जमकर पेला और उसे उसकी औकात दिखा दी और ले दे के Shoaib jamai की जो इज्जत बची थी उसे भारत के एक सच्चे मुसलमान ने उतार दी। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं मेन वीडियो। और वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और लाजवाब है, इसलिए अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।
एक बात आप कान खोल के याद रखिए, बातचीत करना जो दोहा में हुआ है, बातचीत करना, नेगोशिएट करना, रिकॉग्नाइज करना नहीं होता है। कंधार के विषय में भी हाईजैकर से बातचीत हुई थी, उसका अर्थ ये नहीं हुआ था कि हमने आतंकवादियों को रिकॉग्नाइज कर दिया था।
तो यूनाइटेड नेशन में कैसे आपने रिकॉग्नाइज कर दिया सिक्योरिटी काउंसिल?
आप ऐसे हर जगह बीच में बोलते हैं क्या?
नहीं सर, आप बताइए ना।
आप हर जगह ये आतंकवादियों को रिकॉग्नाइज किया जाए उसके लिए मरे क्यों जा रहे हैं? क्या रिकॉग्नाइज करो, रिकॉग्नाइज करो, रिकॉग्नाइज करो, ये क्यों रिकॉग्नाइज करने के लिए मरे जा रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है।
अच्छा, हम आप आप उसको आतंकवादी नहीं कह रहे हैं संबित भाई, सीधा कहिए ना, तालिबान आतंकवादी संगठन है या नहीं है?
अरे मैं कहूंगा, मैं कहूंगा, अभी कहूंगा।
बताइए फिर, ने देरी क्यों कर रहे हैं आप?
नहीं, आपके अब्बा जान है क्या? वो इतने परेशान हो रहे हैं, रुकिए ना, इतना परेशान हो रहे हैं एकदम।
नहीं नहीं, आपके अब्बा जाने क्या, आप बताइए ना।
तालिबान को बताओ, तालिबान को, रुको शांति से बैठो चुपचाप।
आप, मैं तो कह रहा हूं कि वो आतंकवादी संगठन मानती है नहीं।
अच्छा, आप क्या मानते हैं? आप आतंकी संगठन मानते नहीं मानते?
मैं तालिबान को एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मानता हूं।
कौन सा ऑर्गेनाइजेशन?
आतंकी संगठन मानते नहीं
भारत
एक्सट्रीमिस्ट,
मानते? आप क्या मानते हैं?
एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है
एक्सट्रीमिस्ट क्या होता है
जी,
लेकिन भारत सरकार उसको जो है यहां से नहीं टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मान।
एक्सट्रीमिस्ट मतलब आप कितना पतली गली से निकल रहे हैं।
अरे वाह, क्या बात कर रहे हैं, भारत सरकार उसको जो है टेररिस्ट नहीं कह रही
एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। मैं या, मुस्कान, तालिबान क्या है? एक सेकंड, एक सेकंड समझ। मुस्कान जी, तालिबान क्या है?
Thank you sir. जो मैं बोलती हूँ वो हमारे लोगों को पता है, हमको पता है कि तालिबान क्या है। तालिबान टेररिस्ट है, तालिबान आतंकवाद है, तालिबान कहाँ से आए हैं, तालिबान वो जो कर रहे हैं वो इस्लाम के मजहब में बिल्कुल है ही नहीं।
पर मोदी जी उसको नहीं मानते हैं टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन।
उन्हें तो बोलने दीजिए, उनके बीच में भी बोलेंगे। अब
उसमें तालिबान में भी इनको मोदी जी ही दिखता है।
आपको जो इस्लाम जो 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 अभी आप हमारे भैया बात कर रहे हैं उनके इस्लाम के बारे में सब कुछ पता है। कहाँ इस्लाम ने कहा है कि औरत को, बच्चे को गोली मारा जाए? कहाँ पे? वो भी हॉस्पिटल में।
कहाँ कहा है बताइए इस्लाम में?
वो
ये कौन सा इस्लाम? भाई जो आपका इस्लाम वही मेरा इस्लाम, मेरा कोई अलग से इस्लाम है क्या?
नहीं, इस्लाम ने कहा बोला है कि ऐसे करना है जो शरिया हाँ जी मैं हाँ जी।
नहीं नहीं, आप आप मानती है ना इस्लाम में, जो आप मानती हो वही मैं भी मानता हूँ। मेरा कौन सा इस्लाम? आपने भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, मैंने भी पढ़ा है, सबने वही पढ़ा है।
हाँ जी मैं आपसे यही पूछ रही हूँ ये कौन सा इस्लाम है आपके आपके ओपिनियन में ये कौन सा इस्लाम है कि इस्लाम में ऐसे करे?
तो आपको क्या, मैं तो आपके समर्थन की बात कर रहा हूँ बहन।
मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या तालिबान महिलाओं के ऊपर अत्याचार कर रही है, हां या नहीं?
तीस सेकंड सब्जेक्ट क्विकली।
मुझे नहीं मालूम, इस दौर में मुझे नहीं मालूम।
इन्हें मालूम नहीं तो डिबेट में क्यों बुलाया है? क्यों बुलाया है? क्यों बुलाया है डिबेट में इन्हें?
अभी तो तालिबान ने सरकार नहीं संभाली।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अपना नाम बताइए और अपनी बात को रखिए। एक second sir, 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 sir,
मुझे कहने दे, मुझे कहने दे।
इन्हें तो सुने, इन्हें तो सुने।
क्या मैं एक अफगान, मैं एक अफगान लेडीज हूँ, मैं एक Afghan,
आप बोलिए, आप बोलिए, आपकी आवाज आ रही है। अब sir, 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 आप इस उनको बोलने दीजिए।
मैं एक अफगान महिला हूँ जो 2012 से यहाँ आ रही हूँ और जा रही हूँ। कभी मैं नंगा नहीं घुमा फिरा, कभी मैं कोई गलत मुस्लिम वाले जो बगैर होते वो ऐसे काम नहीं की। कौन सा सूरा में, कौन सा आयत में, कौन सा कुरान के कौन का हिस्से में ऐसे बुला दिया, बता दिया गया।
क्यों रही है? क्या किसी ने आपसे कहा है?
प्लीज सुन लो, प्लीज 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 प्लीज। आप देखो, इसका देखो, इसका हुलिया देखो, इसका हुलिया देखो। नहीं, कौन सा कुरान में लिखा, कुरान के कौन सा हिस्से में लिखा हुआ है कि इंसान को जिंदा जलाओ, बकरे की तरह ज़बह करो लेडीज को? लि, नहीं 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 नहीं, आप शरिया का बात किया, आप
आ, आप खुदा ना खास्ता गलत चल रही हैं।
महिला इनको बोलेंगे,
आपसे कहा है?
शरिया का बात किया।
आपको मौका।
शरिया ये है, देखो, ये देखो, ये लेडीज है, वो लेडीज है।
मैंने कहा कि मैं नुमानी साहब का इंडोर्स नहीं करता, और आज भी, आज भी अगर वो ये करेंगे तो उनकी मुखालफत है।
नहीं, एक प्लीज, आप एक मुस्लिम हो, मैं आपसे पूछती हूँ कौन सा सूरा कौन सा आयत में आया है वो प्लीज बोलो और तर्जुमा करो।
मैं, मैंने कब कहा कि आया है? मैंने कहा, मैंने कहा, मैंने कहा क्या?
आप प्योर मुस्लिम हो, आप भी।
ये, ये, ये नहीं,
कौन सा सूरा कौन सा आयत में आया है कि
मैंने तो इसीलिए
ये हंसने
लेडीज का
पूछा,
की जरूरत
हाथ
मैंने
नहीं है,
जलाओ, कौन सा,
इसलिए पूछा,
इनकी पीड़ा पे हंसने की
कौन से में आया
मैंने
आवश्यकता नहीं है।
है कि लेडीज का नाक काटो, किस लिए, क्यों?
इसीलिए पूछा आप शरिया इंडोर्स करते हो या नहीं करते हो?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप अब अब आप बैठिए, ठीक है।
नहीं नहीं, मैंने इसीलिए पूछा।
Shoaib jamai, आप अपनी बात को रखिए, देन मैडम आपका सवाल, आप, आपका पहले आपका सवाल, आपका सवाल Shoaib jamai सही है।
ओके ओके, मेरे एक क्वेश्चन है मिस्टर रहमानी एंड Shoaib, आपका बेटी, आपका बहन दस साल बारह साल, आप रेडी हो अपनी बहन और बेटी को एक सिक्सटी सेवेंटी इयर्स जो गंदा आ रहा है गन के साथ, आप रेडी हो अपने बहन और बेटी को उनको देने के लिए, निकाह के लिए आप रेडी हो?
एक सवाल, एक सवाल जल्दी, Shoaib, Shoaib jamai जवाब देंगे। आपकी आंखों
मैं जाके उसके
नहीं, आप
में आंसू है जब
साथ,
रेडी हो?
आप रो रही हैं,
आप रेडी हो?
मैं उसके साथ जाके लड़ूंगा, भाग के नहीं आऊंगा, मैं लड़ूंगा, उसको कत्ल कर दूंगा वहां
I am I am asking from this. Okay, only I am asking about your
मतलब मर जाएंगे वहां पर।
जाके।
ये भाग क्या है?
idea, I am asking about your
ये भाग क्या है?
मैं
idea.
ये किस तरीके की भाषा
भाग के नहीं आऊंगा, लड़ूंगा,
आप रेडी हो?
कर रहे हैं? ये भाग के आए हैं क्या?
लड़ूंगा उससे वहां,
जी
ये
आपकी बेटी का
मैं लड़ूंगा
भाग के आए हैं?
निकाह हो
उससे,
ये इनके ऊपर इस तरीके की
जाए दस साल का, रेडी हो?
मैं लड़ूंगा
तोहमत लगा रहे हैं।
जी जी जी,
उससे, मर जाऊंगा या मार दूंगा।
हम लोग नहीं भागे हैं, हम लोगों को मजबूर किया है। आज उसने जो प्लेन से गिर गया, वो इसका मतलब नहीं था कि उसने प्लेन नहीं देखा था, उसने प्लेन देखा था, चार बार उसने बाहर कंट्री में गया था, लेकिन मजबूरी में उसके डर से और pakistan की वजह से और ऐसे आप लोगों की वजह से जो इस्लाम को बदनाम करते हैं, ये इस्लाम नहीं है।
आज काबुल काबुल एयरपोर्ट क्यों खाली है?
ये दिल की आवाजें
काबुल एयरपोर्ट आज
हमारे
हैं जब ये
क्यों खाली है?
हमारे इस्लाम बहुत।
बोल रही है रहमानी साहब। ओके शहजाद, आप अपनी बात को रखिए।
देखिए, मैं बड़े संक्षिप्त में,
शहजाद पूनावाला, प्रॉब्लम, प्रॉब्लम जो है, हम सोच को, जो तालिबानी सोच है उसकी पैरोकारी यहां पर चीयर लीडर की तरह जो लोग करते हैं वो इस देश के लिए घातक इसलिए है क्योंकि जो तालिबानी सोच है वो पूरे इंसानियत के लिए खतरा है।
बिल्कुल, देखिए अमीश जी, तालिबान एकमात्र एक वेरिएंट है। ओरिजिनल जो वायरस है वो दरअसल सोच है, और वो वायरस जो पनपा है वो pakistan में ही पनपा है। ये मैं नहीं कह रहा, यहीं पर बैठे अफगानिस्तान के लोग आपको बता रहे हैं कि ये वायरस दरअसल pakistan के द्वारा भेजा गया है। पर दुख की बात यह है कि आज हम तालिबान के बचाव में कुछ लोग यहां पर खड़े हैं और जो तालिबान के पीड़ित है उनके साथ ऊंची आवाज में बात करी जा रही है, जैसे कि ये मुसलमान नहीं है, असली मुसलमान केवल बंदूकधारी तालिबान है। और मुझे लगता है ये सबसे बड़े शर्म की बात है। मैं तो कहूंगा, मैं तो कहूंगा, मैं तो कहूंगा, मैं तो कहूंगा ये तालिबान नहीं है इंसान, दरअसल तालिबान इबलीस शैतान पर देश में होता है कुछ लोगों के द्वारा इनका गुणगान।
मैं आप, मैं बिल्कुल आपकी बात सही है, वो कैंसर है।
मैं कहूंगा इनको भारत का संविधान नहीं शरिया पसंद है तो चले जाओ अफगानिस्तान, चले जाओ अफगानिस्तान। अगर चाहिए तो पहिए पर लटक के जाओ या भेजेंगे ससम्मान। कुछ लोग यहां पर बैठकर, और एक लोग यहां पर, मुझे शर्म की बात है कि यहां पर एक व्यक्ति है जिन्होंने ट्वीट किया, क्या मैं आपको ट्वीट पढ़कर सुनाना चाहता हूं। ये ट्वीट करते हैं अफगानिस्तान के लोग सुने। इन 2001, 2001 में जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने कहा कि ये क्रूसेड है अफगानिस्तान के खिलाफ। वो आए, उन्होंने बॉम्ब किया, 20 साल बर्बाद किया, पर ये क्रूसेडर कभी भी 1400 साल तक हार नहीं मानता। History has repeated itself without firing a bullet. They will never succeed whatever nasty word speaks about us, speaks about us. मतलब ये अपने आप को तालिबान के साथ खड़ा करते बात है।